ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है dietaryfiber. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा nutritionandhealth वाले चैप्टर का अगला topic, that is dietaryfiber. अब nutritionandhealth वाले चैप्टर में इससे पहले हम एक और टॉपिक कर चुके हैं, that is nutrients, और उसके अंदर हमने पढ़ा था सोर्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स। ठीक, तो ये टॉपिक का वीडियो आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो nutritionandhealth वाली प्लेलिस्ट खोलोगे तो उसके अंदर आपको ये टॉपिक का वीडियो उसके नोट्स के साथ मिल जाएगा। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का topic, that is dietaryfiber. अब यार तुमने बातों बातों में कईयों से सुना होगा डाइट में फाइबर्स लेने चाहिए, डाइट में फाइबर बढ़ाओ अपने, फाइबर बहुत अच्छा होता है। तो भैया ये फाइबर होता क्या है, उठा के धागे थोड़ी खाने लगेंगे। तो वही समझना है कि भैया फाइबर का मतलब क्या होता है। फाइबर का मतलब होता है प्लांट्स का जो एडिबल पार्ट होता है उसका वो रेमिनेंट होता है। प्लांट्स या कार्बोहाइड्रेट्स जो होते हैं ना, उनके एडिबल पार्ट का ये रेमिनेंट होता है जो कि हम डाइजेस्ट नहीं कर सकते और एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। फिर से समझा रहा हूं सिंपल भाषा में, पेड़ पौधों या जो कार्ब्स होते हैं उनके स्पेसिफिकली बात करें तो पेड़ पौधों या कार्ब्स का जो एडिबल पार्ट होता है उनका रेमिनेंट होता है। ये बचा हुआ एडिबल पार्ट पेड़ पौधों या कार्बोहाइड्रेट्स का, जो कि हमारे शरीर या कहना चाहिए स्मॉल इंटेस्टाइन में ना ही हम डाइजेस्ट कर सकते हैं ना ही हम एब्जॉर्ब करते हैं, उसको कहते हैं dietaryfiber. समझ गए? तो dietaryfiber क्या होता है? dietaryfiber पेड़ पौधों या कार्बोहाइड्रेट्स का वो पार्ट होता है या जो रेमिनेंट होता है उस एडिबल पार्ट का, जिसको कि ना ही हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन डाइजेस्ट कर सकती है ना ही हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब कर सकती है, उसको कहते हैं dietaryfiber. ये क्या होता है? ये नॉन स्टार्च पॉलीसेकेराइड होता है। अब भैया तुम बोलोगे जब इसको डाइजेस्ट ही नहीं कर पा रहा है हमारा शरीर, जब इसको एब्जॉर्ब ही नहीं कर पा रहा है हमारा शरीर, तो हम इसको लेते क्यों हैं अपनी डाइट में? ये ना हम फंक्शंस पे समझे, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। कोलेस्ट्रॉल को कम, ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है, सटाइटी पूरी करता है, बल्क ऑफ फूड बनाता है, और इनफैक्ट लैक्सेटिव की तरह भी एक्ट करता है। बहुत सारे इसके फंक्शंस हैं, वो हम समझेंगे आगे आने वाली स्लाइड्स में। अभी सिर्फ इतना समझ लो, पेड़ पौधों का खाने लायक वो हिस्सा जो कि ना ही हमारे शरीर में एब्जॉर्ब हो सकता है ना ही वो डाइजेस्ट हो सकता है, बस ये बल्क बढ़ा देता है फूड का, और ये लैक्सेटिव्स की भी तरह भी काम करता है। और इसमें कुछ चीजें होती है जो कि आपके ग्लूकोज और कोलेस्ट्रॉल को कम करती है।
अब कितने तरह का होता है dietaryfiber? तो मुख्यतः dietaryfiber दो तरह के होते हैं, एक होते हैं इनसॉल्युबल फाइबर्स, एक होते हैं सॉल्युबल फाइबर्स। एटलीस्ट इनके नाम याद रखना कि जो इनसॉल्युबल फाइबर्स होते हैं इसमें आता है सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और लेग्निन, जबकि जो सॉल्युबल फाइबर्स होते हैं उसमें आता है पेक्टिन, गम और म्यूसिलेज। ठीक है, पेक्टिन, गम, म्यूसिलेज ये तीनों आ जाएंगे आपके सॉल्युबल में, जबकि इनसॉल्युबल में आएंगे सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और लेग्निन। ठीक है, तो एटलीस्ट नाम इनके याद रखना, इनसॉल्युबल में कौन सा, सॉल्युबल में कौन सा। अब हमने ये तो देख लिया कि dietaryfiber होता क्या है, हमने ये भी देख लिया कि कितने तरह का होता है। अब अगला सवाल आता है, भैया ये dietaryfiber ज्यादातर मिलते किसमें? बहुत सारी चीजों में मिलते हैं, हम कुछ चीजें बस देखेंगे जिसमें ज्यादा या मुख्यतः पाया जाता है। ठीक है, अब पहली चीज इसमें याद रखना dietaryfiber में कि जितने भी एनिमल प्रोडक्ट्स होते हैं या एनिमल फूड्स होते हैं उनमें dietaryfiber नहीं होता है। भाई साहब, इनकी डेफिनेशन में हमने क्या समझा था कि प्लांट का वो एडिबल पार्ट्स या रेमनेंट्स होता है प्लांट्स के एडिबल पार्ट का जो कि हमारे हम डाइजेस्ट या एब्जॉर्ब नहीं कर पाते। तो इतने कैपिटल्स में क्यों लिखा है प्लांट्स का? इसका मतलब ही ये है कि भाई साहब एनिमल या एनिमल फूड प्रोडक्ट्स में आपको फाइबर नहीं मिलते हैं। ठीक, अब अगर प्लांट्स में मिलते हैं तो उनमें क्या-क्या जिसमें काफी मात्रा में फाइबर्स पाया जाता है या रिचेस्ट सोर्स क्या होता है। सीधा देखो न्यूट्रिशन में ना आपको ऐसा सीधा पूछ लिया जाता है, रिचेस्ट सोर्स बताओ, रिच इन विटामिन ए या रिच इन फाइबर, ऐसा पूछ लिया जाता है। रिचेस्ट सोर्स तो आपको हर एक का पता होना चाहिए। तो अगर हम बात करें कि फाइबर का रिचेस्ट सोर्स क्या होता है, वो होता है मिलर्स ब्रांड। अब तुम पूछोगे सर ये मिलर्स ब्रांड क्या होता है, जे का शब्द आपने इस्तेमाल कर लिया। मिलर्स ब्रांड कुछ नहीं होता, इसको वीट ब्रांड भी कहते हैं। वीट पता है क्या होता है? गेहूं। गेहूं तो आपने देखा होगा है ना, ये आपका होता है गेहूं। अब गेहूं जब खेत में उगता है तो वो कुछ इस तरह का दिखता है, फिर जब वो बोरियों में भर के आपके घर में आता है तो कुछ इस तरह का दिखता है, और फिर उसका आटा बना के आप रोटी खा लेते हो। ठीक, मगर इसमें एक फर्क है, पता है क्या है? ये जो गेहूं है ना, इसकी जो ये जो गेहूं के ये दिख रही है, ये इसकी जो हार्ड आउटर लेयर होती है, एक्टोडर्म होता है, एंडोडर्म होता है, जाके देख लेना। तो जो हार्ड आउटर लेयर होती है ना, उसको अलग कर दिया जाता है जब रिफाइनरी में जाता है, जब रिफाइन होता है गेहूं, गेहूं को फिर पॉलिशिंग होती है, उसके बाद फिर आटा बनाया जाता है। तो जब रिफाइनरी के दौरान ये जो एक्टोडर्म होता है उसका, या फिर ये जो आउटर हार्ड लेयर होती है ना, इसको अलग कर दिया जाता है, और जो एंडोडर्म या फिर जो वीट जर्म होता है वो आपको मिल जाता है गेहूं के रूप में, वीट जर्म मिल जाता है, और वीट ब्रांड जो होता है उसको निकाल के अलग कर देते हैं।
समझ गए? तो ये है आपका गेहूँ। गेहूँ की जो आउटर हार्ड लेयर है जिसको कि कहते हैं वीट ब्रांड, इसको अलग कर दिया, और जो अंदर का सॉफ्ट जर्म है, जो गेहूँ का दाना है, उसको कहते हैं वीट जर्म, जो कि रिफाइनरी के थ्रू होके आपके पास आ जाता है। समझ गए? तो मिलर्स ब्रांड कोई बहुत ही ऊँची एकदम तबाही वाली चीज नहीं है कि ये भगवान जे का है, कुछ नहीं है। आउटर लेयर है, जो गेहूँ की आउटर हार्ड लेयर होती है वो होती है आपकी वीट ब्रांड या मिलर्स ब्रांड, जो कि काफी रिच होती है फाइबर्स में। इनफैक्ट कहना चाहिए रिचेस्ट सोर्स होती है फाइबर का। तो ये हो गया आपका मिलर्स ब्रांड। समझ गए? इसको समझ लेना, क्योंकि भैया आपसे बोल दिया जाता है कि ये क्या है, ये तो बताए तो मिलर्स ब्रांड है, पर ये आता कैसे, बनता कैसे, तो वो भी समझ लेना, ठीक। उसके बाद और भी फूड प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि फाइबर से रिच होते हैं, जैसे कि रागी। रागी बताओ हमने कहाँ पढ़ा था? रागी अगर आपको याद हो, ragi is the richest source of calcium, ये हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में। आप चाहो तो न्यूट्रिएंट वाला वीडियो खोलोगे तो आपको मिल जाएगा, उसमें हमने सोर्सेज ऑफ न्यूट्रिएंट्स पढ़ा था। तो ragi is the richest source of calcium, मगर ragi is very good source of fibre also, तो फाइबर के लिए भी अच्छा कहा जाता है। रागी का दूसरा नाम होता है फिंगर मिलेट। उसके अलावा क्लस्टर बीन्स, और फिर मेज, मेज यानी मक्का, उसके अलावा ज्वार, ज्वार को हम, अ, ज्वार हिंदी वर्ड है, उसको इंग्लिश में बोलो तो सोरघम बोलते हैं। उसके अलावा बाजरा, बाजरा को इंग्लिश में हम पर्ल मिलेट कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा ओट्स, ये सभी फाइबर में काफी रिच होते हैं, फाइबर अच्छी खासी मात्रा में इनमें पाया जाता है। अब इनको देख लेते हैं कि कुछ दिखते कैसे हैं। रागी जो होता है ये कुछ ऐसे राई के दानों जैसे, लाल लाल राई के दाने जैसे होते हैं ना, उसके जैसा दिखता है, मगर इसको ना फिंगर मिलेट भी कहते हैं। अब इसको फिंगर मिलेट क्यों कहते हैं? क्योंकि ये दिख रहा है जब पेड़ पे लगा रहता है तो ऐसे नहीं दिख रहा है जैसे उंगली हो, ये किसी का हाथ है, उसके बाद ये एक उंगली, ये दूसरी उंगली, ये तीसरी उंगली, ये चौथी उंगली, ये पांचवी उंगली, देखिए तो वैसे तो है, ये दिख रहा है, इसीलिए इसको फिंगर मिलेट दिख रहा है। ये आपका हाथ आया, ये एक उंगली, दूसरी उंगली, तीसरी उंगली, चौथी उंगली, पांचवी उंगली, ऐसे एकदम पंजा टाइप का दिख रहा है, फिंगर्स दिख रही है ये, दैट्स वाई फिंगर मिलेट। समझ गए? तो कभी कभी समझ जाएगा कि भैया नाम, नाम में ही उसका अर्थ छुपा है। तो ये कुछ इस तरह से दिखता है आपका रागी या फिंगर मिलेट। उसके बाद आता है, अब यहाँ पे यह एक एरो बनाया है मैंने, इसका मतलब क्या होता है, अगर आपसे कई बार एमसीक्यू में पूछ लिया जाए इनमें से रिचेस्ट सोर्स कौन सा है, मान लो आपको मिलर्स ब्रांड नहीं दिया, आपको रागी दे दिया, क्लस्टर बीन्स दे दिया, मेज, ज्वार और बाजरा दे दिया, इनमें से बोला रिचेस्ट सोर्स कौन सा है, तो सबसे ज्यादा रागी में मिलेगा, उसके बाद क्लस्टर बीन्स, उसके बाद मेज, कॉर्न या भुट्टा, उसके बाद ज्वार या सोरघम, उसके बाद आएगा बाजरा या पर्ल मिलेट। समझ गए? तो इसलिए ये हमने डिक्रीजिंग ऑर्डर में जमा के रखा है, ज्यादा से कम में जमा के रखा है। ठीक, तो रागी हमने समझ लिया। उसके बाद क्लस्टर बीन्स कुछ इस तरह से फलनी के दाने या फलियाँ जो बोलते हैं ना, वो कुछ इस तरह से, इसमें भी फाइबर्स काफी मात्रा में मिलता है। उसके बाद मेज या फिर जिसको कॉर्न कहते हैं, भुट्टा तो बचपन से खाते आ रहे हैं यार, अब इसका पेड़ दिखाने की जरूरत तो है नहीं, तो ये हो गया आपका मेज। हाँ, जो दिखाने की जरूरत है वो है ज्वार। ज्वार में भी काफी वो सुना होगा ना, ज्वार की रोटी या बाजरे की रोटी। इनफैक्ट आप मल्टीग्रेन आटा आजकल खाते हो तो उसमें ज्वार, बाजरा, रागी ये सब कुछ मिला हुआ होता है। तो ज्वार जिसको कि हम सोरघम कहते हैं, तो ये कुछ इस तरह से दिखता है आपका ज्वार। और क्योंकि आजकल इमेज बेस्ड क्वेश्चन आता है तो इसलिए इसके पेड़ की भी फोटो याद रखना कि कुछ इस तरह से आपको ज्वार का पेड़ या ज्वार जब पेड़ में लगा हुआ होता है तो कुछ इस तरह का दिखता है। समझ गए? तो ये हो गया आपका ज्वार। वहीं अगर हम बात करें बाजरा की, तो बाजरा जो है वो कुछ इस तरह से थोड़ा सा ग्रे शेड में आ जाएगा आपको बाजरा, और जबकि जो ज्वार है वो क्रीमिश कलर में रहेगा, है ना, इसमें याद रखना। और ज्वार और भी थोड़े से महीन टाइप के हो जाएँगे, और इसीलिए महीन टाइप के और चमकते रहते हैं ना, इसलिए इनको पर्ल मिलेट भी कहते हैं। ये दिख रहा है आपको, ये पेड़ में लगा, ऐसे नहीं लग रहा कि एक डगाल पे बहुत सारे छोटे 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 मोती लगा दिए हों, तो इसीलिए इसको पर्ल मिलेट भी कहते हैं। ठीक है, और ज्वार को क्या कहते हैं? ज्वार को कहते हैं सोरघम। ठीक, तो ये याद रखना, ये होता है आपका ज्वार का पेड़ और ये होता है आपका बाजरा के पेड़। ये हो गया बाजरा, ये हो गया आपका ज्वार। ठीक, तो उसके बाद आता है ओट्स। ओट्स तो यार आप सभी खाते हो, आपको पता है कि ओट्स जो है वो फाइबर्स में रिच होते हैं। रोज सुबह सुबह ओट्स खाते हो, कुछ लोग दूध के साथ खाते हैं, कुछ लोग नमकीन ओट्स खाते हैं। तो ओट्स कैसे दिखते हैं? कुछ इस तरह से। तो बोलोगे सर ओट्स तो सभी ने देखे हैं, वो काहे को दिखा रहे हो? मगर भैया ओट्स बनते कैसे हैं वो कभी सोचा है? ओट्स पेड़ पे जब लगे होते हैं ना, कुछ इस तरह का दिखाई देता है, फिर सूख के ये कुछ इस तरह का हो जाता है, जिसमें से हम ये इसके निकाले हमने बीज, और फिर ये बीज को चपटा करते हैं, तब बनते हैं आपके ओट्स। समझ में आया? तो ये समझ लेना, क्योंकि आजकल इमेज पे क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इमेज में आपको इस तरह की इमेज दे दी तो बोलेंगे हे भगवान ये क्या हो गया, जी तो हमारे सर के ऊपर से निकल गया, तो अब नहीं निकलेगा। तो ये है आपको पेड़ में लगे हुए, उसके बाद सुखा के जब बीज निकाल लिए, पक गए जब बीज निकाल लिए, बीज को फ्लैटन अप कर दिया, उसके बाद ये बनता है आपका ओट्स। समझ गए? तो कुछ ऐसा, तो बहुत मुश्किल नहीं है, लेकिन एक बार आप देख लोगे चीजों को, समझ लोगे तो फिर आसानी होने लगती है चीजों में। ठीक, तो सोच से समझ में आ गए, ये हो गया आपका मिलर्स ब्रांड, ये हो गया आपका रागी, फिर आपका क्लस्टर बीन्स हो गया, फिर आपका मेज हो गया, फिर आपका ज्वार या सोरघम हो गया, फिर आपका बाजरा या पर्ल मिलेट हो गया, और फिर आपका हो गया ओट्स। ठीक, तो ये हो गए जो काफी अच्छे सोर्स होते हैं फाइबर्स के। अब हमने ये समझ लिया कि भाई फाइबर होता क्या है, फिर हमने ये समझ लिया कितने तरह का होता है, फिर देख लिया कि सोर्सेस क्या क्या होते हैं। बहुत सारे होते हैं, हमने कुछ के नाम लिखे हैं जो कि ज्यादा जिनमें काफी मात्रा में फाइबर साथ मिलता है और जो आपको एमसीक्यूज वगैरह में भी पूछे जाते हैं। ठीक, उसके बाद आता है इसका फंक्शन कि भाई साहब इसका काम क्या है, खा क्यों रहे हैं जब डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा है, एब्जॉर्ब ही नहीं हो रहा है, तो खा क्यों रहे हो, मत खाओ। नहीं नहीं खाना है खाना है, मत खाओ नहीं, ठीक है। तो खाना क्यों है? सबसे पहली चीज तो ना, खाने खाना जो हम खाना खाना करते रहते हैं ना, तो ज्यादा खाना ना खप जाए, तो इसीलिए फाइबर्स की मात्रा बढ़ा दोगे ना तो बल्क बढ़ा देता है आपके खाने का, और जब आपके खाने का बल्क बढ़ जाता है तो आपकी सटाइटी शांत हो जाती है, जो खाने की भूख होती है, तृष्णा होती है हमारे अंदर खाने की, वो शांत हो जाती है। तो सटाइटी का मतलब भूख, तो सटाइटी सेंटर को आपको शांत कर देते हैं, तो भूख आपकी शांत कर देते हैं, इसलिए फाइबर्स ज्यादा खाने को बोले जाते हैं, जिससे कि खाना कम खाओगे, फाइबर्स ज्यादा खाओगे, पेट जल्दी भर जाएगा। ठीक, तो bulk of the food provide करते हैं, सटाइटी को फेवर कर देते हैं। उसके अलावा लैक्सेटिव एक्शन भी होता है इनका, नहीं जिनको कॉन्स्टिपेशन वगैरह होते हैं या जिनको परेशानियां होती हैं उनको हाई फाइबर डाइट लेने को बोलते हैं, जिससे कि लैक्सेटिव एक्शंस की वजह से उनका डाइजेशन अच्छा हो सके। ठीक, उसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट इसके फंक्शन है, that is blood cholesterol और ब्लड ग्लूकोज को कम करता है ये। ब्लड कोलेस्ट्रॉल और ब्लड ग्लूकोज को कम करने में भी फाइबर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब ब्लड ग्लूकोज की बात हुई है तो हम बता दें कि जो फेनुग्रीक सीड्स होते हैं ना, उनमें पाया जाता है फाइबर गम। ये गम हमने कहाँ पढ़ा था? मतलब गम तो हम सभी की जिंदगी में है, लेकिन अभी से थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था कि सॉल्यूबल फाइबर्स में हमने गम पढ़ा था ना, तो ये जो गम होता है ये हमको फेनुग्रीक सीड्स में मिलता है, जो कि पोस्ट प्रॉन्डियल ग्लूकोज लेवल को कम करता है। अब बोलोगे सर यार इतने आसान भाषा में समझाते समझाते क्या बड़े बड़े शब्द fenugreek seeds, post prandial glucose शुरू करने लगे। अब यार पोस्ट प्रॉन्डियल ग्लूकोज तो अब डॉक्टर बन रहे हो तो सभी को पता है कि देखो ब्लड ग्लूकोज आप आप दो टाइम पे नापते हो, एक होता है फास्टिंग, एक होता है पोस्ट प्रॉन्डियल। फास्टिंग क्या होता है, जब खाली पेट आप ब्लड ग्लूकोज नापते हो, पोस्ट प्रॉन्डियल जब खाने के बाद नापते हो। तो पोस्ट प्रॉन्डियल खाने के बाद जो ब्लड ग्लूकोज बढ़ता है उसको कम करने में फेनुग्रीक सीड्स बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि उनमें गम होता है जो कि ब्लड ग्लूकोज को कम करता है।
अब घंटे भर से मैं फेनुग्रीक सीड फेनुग्रीक सीड बोलता जा रहा हूँ, कुछ मतलब पता है इसका? ठीक है, पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। फेनुग्रीक सीड्स का मतलब होता है मेथी दाना। खाया होगा ना मेथी दाना, वो बढ़िया कढ़ी चावल जब खाते हैं तो कढ़ी में भी उससे छोका लगाते हैं, बहुत सारी चीजों में डलता है मेथी दाना। इनफैक्ट मेथी के दाने के कई बार पीस के वो लड्डुओं में भी मिलाते हैं, डाइट आई मीन न्यूट्रिशियस बनाने के लिए उनको। तो मेथी दाना कढ़ी चावल में तो खाया होगा यार, कढ़ी में तो छोका मैं भी लगाता हूँ। तो फेनुग्रीक सीड्स या मेथी दाना, फेनुग्रीक सीड्स मेथी दाना होता है, ठीक। तो ये आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल या पोस्ट प्रॉन्डल ग्लूकोज लेवल को कम करता है। अब मुझे नहीं पता कि आपको पता है कि नहीं पता, पर मुझे नहीं पता था कि फेनुग्रीक सीड्स बनते कैसे हैं। मतलब हाँ, मेथी दाना होता होगा, होता होगा, मेथी तो हम डायरेक्ट खा जाते हैं, फिर दाना कहाँ से आया उसका? तो एक्चुअली में ये होता है आपका मेथी, जिसको तोड़ के बढ़िया मेथी की आलू मेथी भाजी बना लेते हो, ठीक है। मगर अगर इस स्टेज पे है ना, यहाँ पे पत्तियां आ गई पूरी, उसको तोड़ के बढ़िया भाजी बना लेते हो आप। मगर अगर इस स्टेज पे आपने इनको नहीं तोड़ा और आगे जाने दिया पेड़ को, तो फिर इसमें उगते हैं फ्लावर्स, फूल आ जाते हैं। फिर भी अगर आपने नहीं तोड़ा तो फिर इसमें आ जाती हैं फलियां। ये देख रहे हो, छोटे छोटे फल आ गए, इस पे फलियां आ गई और इनके अंदर छोटे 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 बीज होते हैं। अब इसमें फिर इस स्टेज के भी जब आगे जाने दे देते हो, पूरी पक जाती है, पूरी सूख जाती है, तब ये जो फलियां होती है ना, इनके अंदर से निकलता है ये मेथी दाना। तो मैं हमेशा सोचता था यार मेथी तो हम खा गए, उसमें तो कहीं हमको दाना आया नहीं, तो फिर वो आया कहाँ से? तो एक्चुअली में ये था, ठीक है, ये psm के लिए नहीं है पर पता होना चाहिए चीजों के बारे में, ठीक। तो आ, ये हो गया आपका फंक्शंस में कि भैया बल्क प्रोवाइड करता है, सटाइटी शांत करता है, लैक्सेटिव एक्शन होता है, ब्लड कोलेस्ट्रॉल और ब्लड ग्लूकोज को कम करता है, फेनुग्रीक सीड में जो गम होता है वो पोस्ट प्रॉन्डियल ग्लूकोज को कम करता है। उसके अलावा बहुत सारे बीमारियां होती हैं जिनके इंसिडेंस को कम, अब इंसिडेंस का मतलब क्या होता है ये ना पूछना, इंसिडेंस का मतलब होता है नए केसेस और इनफैक्ट प्रिवलेंस का मतलब होता है पुराने cases, new plus old cases. तो इंसिडेंस को कम करता है कई बीमारियों के, मतलब कि बीमारियों के नए केसेस को आना कम करता है या बीमारियों से बचाव करता है, जैसे कि कोरोनरी आर्टरी डिजीज कम करता है, कोलोनिक पॉलिप्स कम कराता है, इनफैक्ट कई सारे कैंसर्स को भी कम कराता है, जैसे breast cancer, stomach cancer, prostate cancer और कोलोन कैंसर के होने के चांसेस को भी कम करता है, ठीक। इसके अलावा कुछ बीमारियों में अलग से खिलाया भी जाता है मैनेजमेंट के लिए, जैसे कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो गया, रिकरेंट डाइवर्टिकुलाइटिस हो गया, इसमें भी हम फाइबर्स का इस्तेमाल या हाई फाइबर डाइट का इस्तेमाल करते हैं इन बीमारियों में। ठीक, तो ये हो गए आपके फंक्शंस। उसके बाद आता है रिक्वायरमेंट्स कि भैया हमने ये तो देख लिया क्या होता है, कितने तरह का होता है, किसमें पाया जाता है और क्या-क्या चीजें करता है। अब सवाल आता है कितना खाना है। मतलब ऐसा नहीं कि भैया अच्छी अच्छी है तो आ, आपने ये तो डाइजेस्ट भी नहीं होगा, एब्जॉर्ब भी नहीं होगा, तो बस जई जई खाते जाओ और फिर बढ़िया मोटे भी नहीं होंगे। तो दादा एक लिमिट है, उसके ज्यादा खाओगे तो भी पंगा हो सकता है। तो क्या है उसकी लिमिट या डिजायरेबल अमाउंट डेली इंटेक कितना होना चाहिए? तो that is 40 gram per day के हिसाब से 40 ग्राम के आसपास का डेली इंटेक होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर हम इंडियन डाइट्स की बात करें तो इंडियन डाइट काफी होती है, मतलब इंडियन डाइट में 50 के आसपास का आपको पर डे के हिसाब से फाइबर्स मिल जाते हैं। इनफैक्ट 50 से 100 ग्राम तक मिल जाते हैं आपको सिर्फ इंडियन डाइट में, क्योंकि इंडियन डाइट में देखो आ, काफी कुछ वेजिटेरियंस होते हैं, काफी वेजिटेबल्स यूज होती हैं, बहुत सारी चीजें सैलेड्स वगैरह यूज करते हैं, फाइबर्स आपको मिल ही जाते हैं। तो जो डेली रिक्वायरमेंट है वो तो पूरी हो ही जाती है, उससे थोड़ा ज्यादा ही मिल जाता है हमको। अब ज्यादा की बात करें तो ज्यादा हमको खाना नहीं है, तो किससे ज्यादा नहीं खाना है हमको? 60 ग्राम पर डे से ज्यादा अगर आप खाते हो तो आपको बाउल इरिटेशन होने लगता है। क्यों? क्योंकि भैया हमने पढ़ा था ना, लैक्सेटिव एक्शन होता है। अब ज्यादा खाओगे तो फिर ज्यादा समझ जाओ क्या होगा। तो दादा ज्यादा नहीं खाना है, लिमिट में खाना है, है ना। ये नहीं कि हम फाइबर ही फाइबर खाए जा रहे हैं, खाओ अच्छा होता है पर इतना भी नहीं। तो रिक्वायरमेंट समझ में आ गया कि 40 ग्राम पर डे के हिसाब से खाना चाहिए, और इंडियन डाइट काफी होती है, इंडियन डाइट में आपको आराम से 50 से 100 ग्राम फाइबर पर डे मिल जाता है। ठीक, तो ये हो गया सारा आपका dietaryfiber के बारे में जानकारी। अब अगर मैं बात करूं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम में आपको सीधा सीधा शॉर्ट नोट आ जाता है डाइटरी फाइबर्स का, या in fact very short note में आपको आ जाता है dietaryfiber, तो आपको बताते आना चाहिए। ठीक, अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में सीधा पूछ लिया जाता है भैया dietaryfiber क्या होता है बताओ, तो बताते आना चाहिए कि भैया प्लांट्स का आ, वो रेमिनेंट्स एडिबल पार्ट का जो कि डाइजेस्ट भी नहीं होता, एब्जॉर्ब भी नहीं होता। फिर वाइवा में पूछ लिया जाता है कितने तरह के होते हैं, तो ये बताते आना चाहिए। वाइवा का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई साहब, सोर्सेज, सोर्सेज बता दो। और ना जो एग्जामिनर है ना वो आपसे डेढ़ शाणे है, वो पता क्या बोलेंगे, अच्छा एनिमल फूड प्रोडक्ट्स में सबसे ज्यादा फाइबर किसमें पाया जाता है। अब तुम बोलोगे यार एग्जामिनर ने डायरेक्ट ही पूछ लिया एनिमल फूड प्रोडक्ट में सबसे ज्यादा किसमें पाया जाता है, तो कुछ तो बोलना है हमको, तो बोल देते हैं कुछ ना कुछ, तो वहाँ फंस जाओगे। तो हमको एग्जामिनर के जाल में फंसना नहीं है, हमको कॉन्फिडेंट रहना है, हमको बोलना है कि सर एनिमल फूड प्रोडक्ट्स में फाइबर्स नहीं पाए जाते हैं, वो प्लांट के प्लांट के एडिबल पार्ट का रेमिनेंट होता है जो कि डाइजेस्ट एब्जॉर्ब नहीं होता है। फिर आपसे पूछ लिया जाता है कि रिचेस्ट सोर्स कौन सा होता है, या किस किसमें ज्यादा पाया जाता है, या हाई फाइबर डाइट देनी है आपको तो क्या क्या चीजें उनको खिलाना चाहोगे, तो इन सब के एग्जाम्पल बता सकते हो। इनफैक्ट याद रखना स्पॉट्स, स्पॉट्स में भी इनमें से कुछ अगर आपके कॉलेज के म्यूजियम में रखा हुआ है तो वो पूछ लिया जाता है। रागी कई बार रखा रहता है या ओट्स कई बार आपके म्यूजियम में रखा रहता है या मेज रखा रहता है, तो ये सब आपसे पूछ लिया जाता है किसका रिच सोर्स है। तो रागी जैसे कैल्शियम फाइबर दोनों का रिच सोर्स है, तो ये सब बताते आना चाहिए, तो इसलिए इनकी इमेजेस को भी याद रखना, ठीक। उसके बाद आ जाता है फंक्शंस। तो ना फंक्शंस में आपको वाइवा में सीधा पूछ लिया जाता है फंक्शंस बताओ इसके क्या क्या, तो एटलीस्ट आपको चार तो बताते आना चाहिए कि बल्क प्रोवाइड करता है, लैक्सेटिव एक्शन होता है, ब्लड कोलेस्ट्रॉल कम करता है, ब्लड ग्लूकोज कम करता है, चार तो बताते आने चाहिए, वैसे तो सभी आना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें रिक्वायरमेंट की, तो रिक्वायरमेंट जरूर पूछ लिया जाता है कितना लेना चाहिए और किससे ज्यादा नहीं लेना चाहिए, ये वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है, ठीक। ऐसी फेनुग्रीक सीड भी अगर आपके म्यूजियम में रखा हुआ है तो स्पॉट्स में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक। अब आते हैं हम एमसीक्यूज के बारे में। तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे आपको हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज है। तो आपको ये तो कईयों बार पूछा जा चुका है एमसीक्यू कि भाई साहब रिचेस्ट sourcesoffiber क्या होता है, ये मिलर्स ब्रांड किसका रिचेस्ट सोर्स होता है। इनफैक्ट रागी पे आपको कई बार एमसीक्यू आ चुका है कि रागी इज रिच इन, तो कैल्शियम होता है उसमें, फाइबर होता है उसमें, तो इसलिए रागी पे भी एमसीक्यू आपको कई बार आ चुका है। और क्योंकि आजकल इमेज बेस्ड क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो आपको मिलर्स ब्रांड, रागी, अब यार ये मेज या क्लस्टर बीन्स तो आपको पता ही है, ओट्स भी आप समझ जाओगे, लेकिन ओट्स की इस तरह के आपको इमेज आ सकती है, ज्वार और बाजरा या फिर सोरघम और पर्ल मिलेट की इस तरह की इमेज आ सकती है, ठीक है। और वहीं इनके दूसरे नाम भी याद रखना, उस पर भी एमसीक्यू आ सकता है कि फिंगर मिलेट बोल दिया तो बोलोगे जे का हो गया, ऐसा नहीं, फिंगर मिलेट, सोरघम या पर्ल मिलेट पे भी आपको एमसीक्यू आ सकता है, तो उनके भी नाम याद रखना। और इमेजेस जरूर याद रखना, क्योंकि इमेजेस इनफैक्ट मैं हमेशा बोलता हूँ, पता Communitymedicine है ना, तो थोड़ा कम्युनिटी में जाओ, सब मिल जाएगा। बोलना भैया ज्वार जवारे दिखा दो, बाजरा दिखा दो, रागी दिखा दो, सब देखने मिल जाती है दुकान पे जाओगे तो देख लो, खत्म। सबके पास फोन है, फोन से फोटो खींच लो या गूगल कर लो, जो मन हो। लेकिन मैं तो बोलता हूँ अगर देख सकते हो आमने सामने तो बहुत अच्छा होता है, तो देख लेना, ठीक। ये हो गए आपके सोर्सेज पे एमसीक्यूज। उसके बाद रिक्वायरमेंट पे भी कई बार एमसीक्यू पूछ लिया जाता है कि भैया कितनी रिक्वायरमेंट डेली इंटेक की होती है, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है, और इंडियन डाइट में कितना मिल जाता है पर डे, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। हालांकि आपको एमसीक्यू इस पे भी आ सकता है, फेनुग्रीक सीड या मेथी दाने की इमेज पे भी आपको एमसीक्यू आ सकता है। और फेनुग्रीक सीड्स में क्या होता है, कौन सा फाइबर होता है, that is गम, इस पे भी आपको एमसीक्यू आ सकता है, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको dietaryfiber या सोर्सेज ऑफ dietaryfiber में पता ही होनी चाहिए। Thank you.